समय ऑलमोस्ट 4 पीएम हो रहा है और डेट 5 मार्च 2022। तो आप सोच रहे होंगे टाइम और डेट क्यों बताया, चिंता मत करिए, इसी वीडियो में आपको पता चल जाएगा क्यों बताया। तो आज हम आए हैं एक शानदार 2BHK apartment को देखने, जिसकी location one of the premium central Noida हो जाती है। हमारे अपार्टमेंट में हो रखा है बेहतरीन वुडन वर्क और साथ में मिल रहा है आपको बेहतरीन फेसिंग, और ये सब एक गारंटीड Unbeatable Price. और हमारे अपार्टमेंट से कुछ कदम की दूरी पर operational aqua line metro station सामने अल्ट्रा लग्जरियस mahagun mezzaria और उसके जस्ट बगल में आ जाती है हमारी Society. तो लोकेशन तो आप समझ ही गए होंगे। Society का एक एंट्री एग्जिट गेट ये हो गया, एक यहाँ पे हो गया और सामने आप मंदिर देख सकते हैं। और इधर इनका कमर्शियल आ जाता है जिसमें बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स ऑपरेशनल और दो तीन बैंक्स भी ऑपरेशनल। और स्ट्रेट जाएंगे तो आपका मेट्रो आ जाता है और बगल में हमारे डोमिनोज दिख रहा है और उसके बगल में आईसीआईसीआई बैंक भी ऑपरेशनल। सो फिलहाल हम आ चुके हैं अपने Society के अंदर और सेंट्रल नोएडा जैसे prime location में इससे सस्ता 2BHK apartment मुझे नहीं लगता कि मिलने वाला है। हमारी Society के दोनों साइड आ जाता है महागुन के काफी लग्जरी और premium प्रोजेक्ट, इस साइड mahagun mordene और दूसरी साइड वाला तो हमने देख ही लिया mahagun mezzaria. और इन दोनों प्रीमियम और लग्जरियस सोसाइटीज के बीच में जाती है हमारी Society, जिसके नेम की बात करें तो Aditya Urban Casa हो जाता है। और मैं आपको बता दूं हमारे दोनों साइड जो सोसाइटीज हैं उन दोनों में 25 प्लस फ्लोर, लेकिन हमारी Society में जाने वाला है मैक्सिमम 16 फ्लोर, मतलब ज्यादा ऊपर भी नहीं है। Society हमारी काफी well planned and well designed है। हम अभी पोडियम पे आ चुके हैं, सामने आप देख सकते हैं एक बड़ा सा स्विमिंग पूल, उस साइड क्लब House. Society में ग्रीनरी तो आपको चारों तरफ देखने को मिल जाएगी, पार्क, बच्चों के खेलने का area, tennis court, basketball court भी देखने को मिल जाता है, मतलब सारी amenities. सामने आप देख सकते हैं हमारा प्यारा sikka Karmic ग्रीन, इसमें भी एक रेयर और शानदार ऑप्शन है 2+1। अगर अब तक नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में वीडियो डाल दूंगा, देख लीजिएगा। सो अभी हम आ गए अपने अपार्टमेंट के टावर के लॉबी में एंड एक बार आप सीलिंग हाइट देखिए, क्या जबरदस्त सीलिंग मिलती है, बढ़िया लॉबी देखने को मिल जाती है, 3 टायर सिक्योरिटी देखने को मिल जाती है Society के अंदर। और यहाँ पे भगवत गीता का श्लोक। तो चलिए चलते हैं फटाफट अपने अपार्टमेंट के फ्लोर पर। और टोटल नंबर ऑफ फ्लोर्स की बात करें तो हमारे टावर में हो जाता है 14 फ्लोर। और अपने अपार्टमेंट के फ्लोर की बात करें तो आप सामने देख ही सकते हैं, मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ बताने वाली चीजें है। तो फाइनली हम आ गए हैं अपने अपार्टमेंट के फ्लोर और यहाँ पे बह रही है बेहतरीन हवा, वो भी ठंडी ठंडी, काफी सूदिंग सा लग रहा है। तो नीचे का व्यू कुछ ऐसा दिख जाता है। एंड ये रहा पहला स्टेयर, स्टेयर के हमारे जस्ट बगल में आता है एक लिफ्ट और दूसरी लिफ्ट हमारी ये रही। एंड इन दोनों लिफ्ट के बीच में आप देख सकते हैं अपार्टमेंट है। बेसिकली हमारे टावर के दो विंग्स, एक विंग में तीन अपार्टमेंट और दूसरे विंग में तीन अपार्टमेंट देखने को मिल जाता है। इस साइड ये रहे तीन अपार्टमेंट, दो हमारे लिफ्ट के बीच में आपने देख ही लिया और तीन अपार्टमेंट इस साइड आ जाते हैं। ये दूसरा विंग हो गया, तीन अपार्टमेंट इस साइड और हमारा अपार्टमेंट वो रहा। तो ये रहा हमारा बेहतरीन शानदार 2BHK apartment, वो भी एक Unbeatable Price के साथ। हमारे अपार्टमेंट का पहला एडवांटेज देखिए, ये स्पेस भी आप यूज कर सकते हैं जैसा कि इन्होंने ऑलरेडी कर रखा है। तो एंट्रेंस पे मिल जाता है एक मजबूत आयरन गेट जिसमें आपको लगा हुआ मिल जाता है एक नेट। तो ये हमारे अपार्टमेंट की सिक्योरिटी और मजबूत कर देता है। और इसे जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे मिलता है एक मजबूत वुडन गेट एंड इसे ओपन करते हैं, चलते हैं अपने अपार्टमेंट के अंदर। अच्छा, सब कुछ दिखाने से पहले एक बार आपको बता दूं अपार्टमेंट करेंटली किस यूज में है। फिलहाल ये फ्लैट रेंट आउट और पंद्रह हजार रूपए रेंट आ रहा है। तो इस अपार्टमेंट को एक अच्छा रेसिडेंशियल इन्वेस्टमेंट भी कंसीडर कर सकते हैं। तो अपार्टमेंट में एंट्री करते ही मिलता है कि Spacious Living एरिया और इसके डायमेंशन की बात करूं तो नौ बाय साढ़े बारह का हो जाता है। और एक बार कंडीशन देखिए अपार्टमेंट की जरा, जिसे बोलते हैं नेक्स्ट टू न्यू, बिल्कुल वही कंडीशन।
अपार्टमेंट
अपार्टमेंट की वॉल्स बिल्कुल साफ सुथरी मिल जाती है, बेहतरीन फ्लोरिंग मिल जाता है, ऊपर एक सिंपल एलिगेंट फॉल सीलिंग मिल जाता है, सामने मिल जाता है हमारा प्यारा सा एक किचन।
है और सामने
और एक बार किचन को देखिए आप, बिल्कुल जबरदस्त।
और
यहाँ पर मिल रहा है आपको एक बड़ा सा spacious fully furnished modular kitchen, वो भी बेहतरीन best in class furniture work के साथ, बढ़िया सैनिटरी फिटिंग भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे मिल जाता है एक वॉश बेसिन। और हमारे किचन में कैबिनेट्स की बात करें तो काफी सारे मिलने वाले हैं, इतना कि आपका सामान कम पड़ जाएगा पर स्पेस नहीं।
इतना
और यहाँ पे एक मजबूत स्लैब, ऊपर की साइड भी आपको काफी सारे कैबिनेट देखने को मिल जाते हैं।
नहीं एंड हैं
स्पेस की बात करूँ तो आपको स्पेस दिखाई देता है। वैसे यहाँ पे चिमनी का प्रोविजन दे रखा है, यहाँ पे चिमनी लगा सकते हैं।
वैसे
और हमारे किचन के साथ मिलता है एक छोटी सी बट स्पेशियस बालकनी।
और हमारे
यहाँ पे मिलने वाला है आपको एक ग्लास डोर।
और यहाँ
तो करते हैं इसे ओपन। ओए होए, यहाँ पे तो कबूतर है, लगता है फ्लैट ओनर ने जासूसी के लिए भेज रखा है।
है
मेरी बातों पे आप सीरियस मत हो जाना, मजाक था। चलिए तो ये बालकनी हो जाती है हमारी यूटिलिटी बालकनी भी। और अगर आपको कबूतरों को पालने का शौक नहीं है तो कृपया करके यहाँ पे नेट लगवा लें, इसीलिए बालकनीज में नेट लगाया जाता है। तो हमारे इस बड़े से लिविंग एरिया में मिलता है बढ़िया वेंटिलेशन और सनलाइट, और उसका रीजन है बस ये सामने एक बड़ा सा विंडो बोलते हैं ना, बिल्कुल जबरदस्त सनलाइट और वेंटिलेशन वही मिलने वाला है यहाँ।
है दो
एंड स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था हमारे दोनों साइड आते हैं ट्वेंटी प्लस फ्लोर वाले हाई राइज बिल्डिंग।
से एंड
हमारा टावर हो जाता है फोर्टीन फ्लोर का। बट स्टिल देखिए हमारा अपार्टमेंट कितना यूनिक एंड रेयर है, बिल्कुल बेहतरीन सनलाइट मिलने वाली है। और हमारे इस विंडो से दिख जाता है कदम भर दूरी पे आने वाली मेट्रो लाइन।
और
आप सोच रहे होंगे कौन सी मेट्रो, तो इतनी टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है क्योंकि आपका Saurya एक एक चीज दिखाएगा।
आप तो सो
यहाँ पे आ जाता है एक्वा लाइन का सेक्टर 76 का Metro Station, जो कि वॉकिंग डिस्टेंस पे आ जाता है।
जो और
और इसके आगे जाएंगे तो आपका सेक्टर 51 का Metro Station, एंड उसके आगे जाएंगे तो ब्लू लाइन का सेक्टर 52 का Metro Station.
मतलब
मतलब आपको दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा के किसी भी कोने में जाना होगा तो आपको बस कुछ कदम भर चलना है, फिर आराम से बैठ के मेट्रो लाइन के साथ साथ एक बेहतरीन व्यू भी मिल जाता है यहाँ।
तो जाइए
ये रहा हमारा कॉमन वॉशरूम।
ये और वो
यहाँ पे एक मजबूत वुडन गेट। वॉशरूम के डायमेंशन की बात करें तो पांच बाय सात का हो जाता है। एक बढ़िया स्पेस, बढ़िया सैनिटरी फिटिंग देखने को मिल जाता है, बेहतरीन सेरेमिक टाइल्स और वहाँ पे एक विंडो फॉर वेंटिलेशन करते हैं इसके गेट को लॉक।
एक सनलाइट
एंड एक बार यहाँ पे सीलिंग देखिए, सामने हमारा एक बेडरूम एंड इसके जस्ट बगल में हमारा दूसरा बेडरूम। अगेन एंट्रेंस पे एक मजबूत वुडन गेट। ओए होए, गेट खोलते ही एक बढ़िया सनलाइट। रूम के वॉल्स बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में, ऊपर सीलिंग देखिए, सिंपल एलिगेंट सीलिंग।
रूम
और रूम के डायमेंशन की बात करूँ तो दस बाय साढ़े दस का हो जाता है।
और
सामने प्यारा सा जो गोल्डन लाइट देख रहे हैं, इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में कुछ दिखाया था।
इसे
इट्स थ्री फिफ्टी एट. दोनों साइड बड़ी सोसाइटीज होने के बाद भी इतना बढ़िया सनलाइट। ये अपार्टमेंट टोटली अनबीटेबल।
अल है
हमारे रूम के साथ मिलता है attach common washroom.
And
Left hand side में देखिए एक बड़ा सा वार्डरोब और बढ़िया सनलाइट और वेंटिलेशन के लिए अगेन बड़ा सा विंडो। और ये विंडो भी हमारा स्लाइडिंग विंडो हो जाता है और विंडो खोलते ही बिल्कुल माइंड फ्रेश हो गया।
और
सामने आप mahagun mezzaria देख सकते हैं। करते हैं विंडो को बंद। रूम का डायमेंशन मैंने बता ही दिया, दस बाय साढ़े दस का हो जाता है। एक अच्छा स्पेस, एक बढ़िया सीलिंग देखने को मिल जाता है। शायद से कॉमन वॉशरूम का गेट अंदर की साइड से बंद है।
ये
हमारे सेकंड बेडरूम के एंट्रेंस पे मिल जाता है एक मजबूत वुडन और नीचे की साइड मिल जाता है एक बेहतरीन वुडन फ्लोर।
गेट
और हमारा सेकंड बेडरूम हो जाता है काफी स्पेशियस क्योंकि इसका डायमेंशन है बारह बाय दस।
रिंग बेस
बेसिकली हमारा सेकंड बेडरूम हमारा मास्टर बेडरूम भी हो जाता है। एंड आप पूछेंगे क्यों, तो एक तो इसका साइज बड़ा है और साथ में मिलता है एक अटैच वॉशरूम।
एंड
वॉशरूम के एंट्रेंस पे मिल जाता है एक मजबूत वुडन गेट अगेन और काफी बढ़िया साइज देखने को मिल जाता है।
पाँच बाय सात का हो जाता है डायमेंशन।
इसका
बेहतरीन बेस्ट इन क्लास के सेरेमिक टाइल्स, एक बढ़िया सीलिंग और बढ़िया सनलाइट और वेंटिलेशन के लिए विंडो। और सैनिटरी फिटिंग की बात करें तो बढ़िया स्टैंडर्ड क्वालिटी के सैनिटरी फिटिंग्स मिल जाते हैं।
और
और हमारे इस रूम में भी मिलता है स्लाइडिंग बड़े से वार्डरोब।
और हैं। इस
स्लाइडिंग वार्डरोब के फर्नीचर की बात करें तो बिल्कुल बेस्ट इन क्लास।
और
क्योंकि हमारा मास्टर बेडरूम है, यहाँ पे मिलता है आपको एक बड़ा सा स्पेशियस बालकनी जिसे कबूतरों ने अपनी जादुई शक्ति से सजा रखा। तो आप समझ ही गए होंगे नेट लगाना जरूरी है।
है।
और पूरे अपार्टमेंट के अंदर वेंटिलेशन और सनलाइट का बिल्कुल भी इश्यू नहीं आने वाला। यहाँ पे होता है इसका दी एंड।
तो यहाँ
और अब देखना होगा कि ये किसके नसीब में लिखा है।
तो
चलिए अब कुछ डिटेल्स की बात कर लेते हैं। Society मैंने आपको स्टार्टिंग में बता ही दी थी, Location दिखाई दिया, Metro Station कौन सी है वो भी दिखा दी, सोसाइटीज में सारी amenities भी दिखा दी।
दिया
अब अपने अपार्टमेंट के साइज की बात कर लेते हैं, 875 स्क्वायर फीट हो जाता है। और प्राइस की बात कर लें Unbeatable.
और
साथ ही साथ मैं आपको बता दूं ये नॉन नेगोशिएबल प्राइस भी है।
तो
ओनर की डिमांड है 44 लाख। डिस्प्ले पे दिए गए एड्रेस पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।
और।